हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं JKPSC ने मेंस की डेट अनाउंस कर दी है, उसके बारे में हम बात करेंगे। कल ही नोटिफिकेशन निकली है, आप देख पा रहे हैं फर्स्ट ऑफ मार्च 2024 को नोटिफिकेशन निकली है कि जो भी बच्चे प्रीलिम्स में क्वालिफाई हुए थे वो अब मेंस का फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और ये जो, अ, इसमें डिस्प्यूट था, इसीलिए ये इतना डिले हुआ क्योंकि कोर्ट में केस चल रहा है, कैट सेंट्रल अपीलेट ट्रिब्यूनल में केस चल रहा है। यहाँ पर दो रिजल्ट आए थे, ठीक है, प्रीलिम्स के दो रिजल्ट आए थे, एक फर्स्ट आया था, उसके बाद सेकंड शीट निकली, रिजल्ट शीट निकली, जिसमें जो फर्स्ट शीट में बच्चे क्वालिफाई थे वो सेकंड में क्वालिफाई नहीं किए थे, क्योंकि 22 क्वेश्चंस के आ-, आसपास वो जो था डिस्प्यूट था बच्चों को, क्योंकि 22 क्वेश्चन कुछ गलत थे और उसमें 4 डिलीट कर दिए। तो फिर जो बच्चे फर्स्ट में क्वालिफाई कर रहे थे वो सेकंड में क्वालिफाई नहीं हुए, तो फर्स्ट वालों ने केस कर दिया था, वो केस अभी भी चल रहा है। लेकिन फ़िलहाल के लिए इन्होंने जो बच्चे सेकंड लिस्ट में आए हैं, ठीक है, सेकंड लिस्ट में जिन्होंने क्वालिफाई किया हुआ मेंस के लिए, उनको इन्होंने अलाउ किया है कि आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सारे प्रोविजंस जो हैं इसके आज हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट प्रोविज़न है कुछ कि आपके जो आप फोर्थ ऑफ मार्च 2024 से आप फॉर्म, फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। फॉर्म फिलअप की डेट जो है क्या है, fourth of March 2024 and last date is tenth of March, ठीक है। 10 मार्च से पहले पहले आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। हार्डली आपको 6-7 दिन ही मिलेंगे, तो आप इसका फॉर्म भर लेना 10 मार्च से पहले पहले। और मिनिमम एज मैक्सिमम एज वो भी पुरानी वाली है जो पहले था कि आपको फर्स्ट जनवरी 2023 तक आप एलिजिबल होने चाहिए, ठीक है। आपकी जो एज काउंट होगी वो फर्स्ट जनवरी 2023 के डेट के मुताबिक आपकी काउंट होगी, ठीक है। और एज क्या है वो हम आगे डिस्कस करेंगे। Mains examination shall tentatively commence from, और मेंस की जो डेट है आपकी ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च से है, ठीक है। आपके मेंस एग्जाम 26 मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। ये तीन डेटें इंपॉर्टेंट है। दस मार्च, अ, चा-, फोर्थ ऑफ मार्च को आपका, अ, फॉर्म फिलअप होना शुरू हो जाएंगे मेंस के लिए। Tenth of March is last date and twenty six of March two thousand twenty four is the date, ठीक है। आपके मेंस एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे इस डेट को। अच्छा, ये जो है थोड़ा दिया गया कि junior scale J K J N K police service और जे एन के अकाउंट सर्विस, इन तीनों के लिए एग्ज़ाम है। तो ये यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दी गई हैं 75 हैं, ठीक है। ये कंडीशन ऑफ एलिजिबिलिटी ये आप पढ़ लो आराम से, वीडियो को पास करके पढ़ लेना। तो ये जो एज की मैं बात कर रहा था, ओपन मेरिट के लिए 35 थी, ठीक है। रिजर्व कैटेगरी या इन सर्विस कैंडिडेट के लिए 37 थी और फिजिकल चैलेंज कैंडिडेट्स के लिए थर्टी एट एग्जाम, 38 थी, ठीक है, एज लिमिट।
फिर रिजर्वेशन है, ठीक है, जो आपको एज रिलैक्सेशन मिली हुई है उसके बारे में, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, हाँ। और ये मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स, जो आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या अपलोड करने हैं, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, ठीक है, जब आप फॉर्म भरोगे ये डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने पड़ेंगे। Domicile certificate, date of birth certificate, bachelor degree और final year consolidated marksheet, character certificate, category certificate, physical handicap certificate and in service certificate. In service candidate होते हैं जो, उनको दो साल की एज रिलैक्सेशन मिलती है। फिर जाएगा डोमिसाइल, ठीक है, कि आप नाइनटीन्थ उन्नीस छः दो हज़ार तेईस को आप एलिजिबल होने चाहिए, आप डोमिसाइल होने चाहिए इस डेट के, ठीक है। अगर आपका डोमिसाइल इस सर्टिफिकेट इस डेट के बाद बनता है, तो बाद बना हुआ है, तो तब आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। इससे पहले पहले जहाँ उस डेट को आपका बना होना चाहिए, तभी आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल थे। तो ये सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आपके दो सेंटर बनेंगे, श्रीनगर और जम्मू में, ठीक है। अकॉर्डिंगली आप फिलअप कर सकते हैं। बाकी ये है candidate must submit his और her online application form, email ID, mobile number वगैरह आपको भरना है, ठीक है। एडमिट कार्ड्स ये अवेलेबल होंगे वेबसाइट पर ही, वेबसाइट है J K P S C dot N I C dot in पर जाकर आपको फॉर्म फिलअप करने हैं, यहीं पर आपके एडमिट कार्ड इशू होंगे। और आपको एग्जामिनेशन के लिए एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको एग्जामिनेशन सेंटर में ये चीज़ें आपको ओरिजिनल फ़ोटो आईडी अपनी लानी है, ठीक है। Aadhaar card, voter card, voter ID card, driving licence, PAN card, passport, ये सब चीज़ें आपको लेके आनी है। इनमें से कोई भी चीज़ आप लेके आ सकते हैं। फिर रिक्विजिट फ़ी, फ़ी की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए वन थाउजेंड फ़ी है, रिजर्व कैटेगरीज के लिए फाइव हंड्रेड फ़ीस है, ठीक है। और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है। तो चलो आगे देख लेते हैं। ये स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन प्री आपका हो चुका है, आगे आपका मेंस होना है, उसके बाद आपका इंटरव्यू होना है। और ये फिजिकल स्टैंडर्ड्स दिए गए हैं। अगर आप जे एंड के पुलिस सर्विस में आप एनरोल होना चाहते हैं तो आपकी हाइट कम से कम इतनी होनी चाहिए, ठीक है, वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर, और फीमेल्स के लिए वन फिफ्टी सेंटीमीटर है। चेस्ट आपकी जो है eighty four centimetre oblique five centimetre आपकी इतनी मिनिमम चेस्ट होनी चाहिए, और फीमेल्स के लिए इतनी होनी चाहिए seventy nine oblique five centimetre. तो जो बाकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आप इस वेबसाइट पे जाके पूरा पढ़ सकते हैं, W W dot J K P S C dot N I C dot in. यहीं पे आपको ऑनलाइन फॉर्म का लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है। और ये फोटोग्राफ आपको टेन टू ट्वेंटी के बी के बीच बीच आपकी जे पी जी क्वालिटी में होनी चाहिए, ठीक है, फोटोग्राफ्स आपकी।
ये बाकी जनरल इंस्ट्रक्शन है, आप आराम से इसको पास करके वीडियो को पढ़ सकते हैं, ठीक है। और जो कैंडिडेट मिसकंडक्ट करेंगे, ठीक है, उनके खिलाफ एक्शन होगा, ये सारा इसमें दिया गया है कि आपको चीटिंग नहीं करनी है एग्ज़ाम में, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, यही था आज की वीडियो में। ये आपको एक नोटिफिकेशन आई थी तो उसके बारे में आपको इन्फॉर्म करना था कि के एस के मेंस के फॉर्म भरे भरने जा रहे हैं, ठीक है। तो आप अकॉर्डिंगली अपने फॉर्म फिलअप कर लेना। तो ठीक है फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली एग्ज़ाम की नोटिफिकेशंस भी आपको मिलती रहें। और मैं इसका जो पीडीएफ लिंक है वो अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से मेरे टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ठीक है friends, thank you very much. फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.